Ayurved samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारे चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, हमारे जो नुस्खे होते हैं वो वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं, इसलिए आप लोग हमारे चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें। आप चाहते हैं कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल सकेगा। दोस्तों, आयुर्वेद विश्व की प्राचीनतम चिकित्सा प्रणालियों में से एक माना जाता है। चिकित्सा की ये अनूठी पद्धति शारीरिक विकारों की चिकित्सा के साथ साथ उनसे बचने के उपायों पर भी बल देती है। यही कारण है कि इस चिकित्सा पद्धति को भारत ही नहीं विश्व भर में जाना जाता और सराहा जाता रहा है। आयुर्वेद हमें जानकारी देता है कि किस चीज़ को कैसे खाया जाए कि शरीर को उसका पूरा पूरा लाभ मिल सके। आयुर्वेद के अनुसार दोस्तों, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको कतई नहीं खाना चाहिए, जैसे दूध के साथ दही। दूध और दही की तासीर अलग अलग होती है। दही एक खमीर वाली चीज़ है, इसलिए इन्हें मिलाने पर बिना खमीर वाला भोजन खराब हो जाता है, यानी कि दूध खराब हो जाता है। इनका साथ सेवन करने से एसिडिटी, गैस, अपच और उल्टी हो सकती है। ठीक इसी तरह दूध के साथ संतरे का जूस लेने पर भी पेट में खमीर बनता है। वैसे तो इनको साथ खाना ही नहीं चाहिए, और यदि खाना ही है तो दोनों के बीच कम से कम 1 घंटे का अंतर आपको रखना है। दूध के साथ आपको तली भुनी चीज़ों से परहेज करना चाहिए। दूध में मिनरल और विटामिन्स के अलावा लैक्टोज, शुगर और प्रोटीन भी होते हैं। दूध में नमक मिलने से उसमें मौजूद मिल्क प्रोटीन्स जम जाते हैं और उसका पोषण कम हो जाता है। अगर लंबे समय तक इनका साथ सेवन किया जाए तो त्वचा संबंधी बीमारियां हो सकती हैं। आयुर्वेद के अनुसार विपरीत गुणों वाले भोजन लंबे वक्त तक और अधिक मात्रा में साथ खाए जाएं तो वे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। दही और फल का सेवन एक साथ नहीं करना चाहिए। फलों में अलग एंजाइम होते हैं और दही में अलग, इसलिए इनका साथ सेवन करने पर वे पच नहीं पाते। इसलिए आयुर्वेद में दोनों को साथ लेने की सलाह नहीं दी जाती। फ्रूट रायता कभी कभार ले सकते हैं, लेकिन बार बार इसे खाने से आपको बचना चाहिए। मछली के साथ दूध नहीं पीना चाहिए। दही की तासीर ठंडी होती है, इसे किसी भी गर्म चीज़ के साथ नहीं लेना चाहिए। वहीं मछली की तासीर काफ़ी गर्म होती है, इसलिए इसे दही के साथ नहीं खाना चाहिए। इसके साथ सेवन से गैस, एलर्जी और त्वचा संबंधी बीमारियां हो सकती हैं। दही के अलावा शहद को भी गर्म चीज़ों के साथ नहीं खाना चाहिए। खट्टे फल और मीठे फल एक साथ नहीं खाने चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार संतरा और केला एक साथ नहीं खाने चाहिए, क्योंकि खट्टे फल मीठे फलों से निकलने वाली शुगर को डाइजेस्ट होने में रुकावट पैदा करते हैं, जिससे पाचन में दिक्कत हो जाती है। इनके साथ सेवन से फलों की पौष्टिकता भी कम हो सकती है। हालांकि मॉडर्न मेडिकल साइंस इस बात से इत्तेफाक नहीं रखती। फैट और प्रोटीन वाली चीज़ें एक साथ नहीं खानी चाहिए। घी, मक्खन, तेल और फैट्स को पनीर, अंडा, मीट जैसे भारी प्रोटीन्स के साथ नहीं खाना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि दो तरह के खाने अगर एक साथ खाए जाएं तो वे एक दूसरे की पाचन क्रिया में दखल देते हैं। इससे पेट में दर्द या पाचन में गड़बड़ी हो सकती है।
दूध के साथ फल नहीं खाने चाहिए। दूध के साथ फल खाने पर दूध के अंदर कैल्शियम फलों के कई एंजाइम्स को सोख लेते हैं। व्रत वगैरह में बहुत लोग केला और दूध साथ लेते हैं, जो सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। आयुर्वेद के अनुसार केला कफ बढ़ाता है और दूध भी कफ बढ़ाता है। दोनों को साथ खाने से कफ बढ़ता है और पाचन पर भी बुरा असर पड़ता है। दोस्तों, आपको भारी कार्बोहाइड्रेट के साथ प्रोटीन कतई नहीं लेना चाहिए। मीट, अंडे, पनीर, नट्स, प्रोटीन, ब्रेड, दाल, आलू जैसे भारी प्रोटीन वाली चीज़ों को कार्बोहाइड्रेट के साथ आपको नहीं लेना चाहिए। दरअसल हाई प्रोटीन को पचाने के लिए जो एंजाइम चाहिए, अगर वे एक्टिवेट होते हैं तो वे हाई कार्बोहाइड्रेट्स को पचाने वाले एंजाइम को रोक देते हैं। ऐसे में दोनों का पाचन एक साथ नहीं हो पाता। अगर लगातार इन्हें साथ खाएं तो कब्ज की शिकायत भी हो जाती है। तो आज से ही कान में अंटी दे लीजिए और जो चीज़ हमने बताई है आपको उनको एक साथ नहीं खाइए। दोस्तों, Ayurved samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए नुस्खे वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved samadhan, क्योंकि Ayurved samadhan है हर रोग का निदान।